Hello everyone, I am Himanshi, welcome to Civil Panda audio article. आज हम डिस्कस करेंगे 28 सितंबर के सारे इंपॉर्टेंट Current Affairs के बारे में, साथ ही इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। हाल ही में इंडियन नेवी ने किस देश की रॉयल नेवी के साथ समझौता किया है? तो इसका आंसर है ओमान। इंडियन नेवी ने ओमान की रॉयल नेवी के साथ समझौता किया है। बात करें ओमान की तो इसकी कैपिटल है मस्कट, करेंसी है ओमानी रियल। नेक्स्ट, हाल ही में किस राज्य के नागा खीरा को जीआई टैग प्रदान किया गया है? तो इसका आंसर है नागालैंड। नागालैंड के नागा खीरा को जीआई टैग प्रदान किया गया है। साथ ही दोस्तों राजस्थान की सोजत मेहंदी को जीआई टैग मिला है, हमने इसकी, इसके बारे में कल ही डिस्कस किया था। बात कर लेते हैं नागालैंड की, तो इसकी कैपिटल है कोहिमा, चीफ मिनिस्टर है नेफ्यू रियो, गवर्नर है जगदीश मुखी जो कि आसाम के गवर्नर हैं। नागालैंड का एडिशनल चार्ज मिला है इन्हें। 2030 तक 100% लिटरेसी हासिल करने की घोषणा की है नागालैंड ने। हॉर्नबिल फेस्टिवल नागालैंड में सेलिब्रेट किया जाता है और हाल ही में इंडिया के sixty first software technology park Nagaland में खोला गया। तो ये सारे फैक्ट्स आपको याद रखने हैं नागालैंड के बारे में। नेक्स्ट, हाल ही में यूएई के दूसरे सबसे बड़े बिजनेस पार्टनरशिप के रूप में कौन बन गया है? तो इसका आंसर है इंडिया। इंडिया यूएई के दूसरे सबसे बड़े बिजनेस पार्टनरशिप के रूप में बन गया है। फर्स्ट बिजनेस पार्टनरशिप चाइना है, ये भी आपको याद रखना है। अब बात कर लेते हैं यूएई की, तो इसकी कैपिटल है अबू धाबी, करेंसी है यूएई दिरहाम। दुबई यूएई की सिटी है, यहाँ पे बुर्ज खलीफा स्थित है दोस्तों। दुनिया का सबसे बड़ा ई कचरा रिसाइकलिंग पार्क दुबई में खोला जाएगा। और होप मास मिशन, जिसे अल अमल मिशन अरब में बोला जाता है, ये यूएई का है दोस्तों। ये इंपॉर्टेंट है इसलिए आपको याद रखना है। नेक्स्ट, हाल ही में सबसे तेज सोलो साइकिलिंग का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड किसने बनाया है? तो ये इंडिया के श्रीपद श्रीराम ने सबसे तेज सोलो साइकिलिंग का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है दोस्तों। इनका नाम आपको याद रखना है। Next, global startup ecosystem report 2021 में कौन सा शहर टॉप पर रहा? तो सिलिकॉन वैली जो कि कैलिफोर्निया यूएसए में है, ये ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम रिपोर्ट 2021 में टॉप पर रहा। दुनिया के टॉप 30 स्टार्टअप इकोसिस्टम रैंकिंग में शामिल होने वाला बैंगलोर देश देश का एकमात्र शहर है। बैंगलोर की 23 रैंक है, इसे भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट, हाल ही में ऑडिट ब्यूरो ऑफ सर्कुलेशन के चीफ कौन अपॉइंट हुए हैं? तो इसका आंसर है Debabrata Mukherjee. Debabrata Mukherjee audit bureau of circulation के चीफ के रूप में अपॉइंट किए गए हैं। ऑडिट ब्यूरो ऑफ सर्कुलेशन बना था 1948 में, इसका हेडक्वार्टर है मुंबई।
नेक्स्ट, डिफेंस मिनिस्ट्री ने इंडियन आर्मी के लिए Arjun tank M K one A की आपूर्ति के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो इसका आंसर है heavy vehicle factory Chennai. Heavy vehicle factory जो कि चेन्नई में है, डिफेंस मिनिस्ट्री ने इंडियन आर्मी के लिए Arjun tank M K one A की आपूर्ति के लिए समझौता किया है। नेक्स्ट, हाल ही में पूरी तरह से सोलर एनर्जी से चलने वाला फर्स्ट स्टेशन कौन सा बना है? तो इसका आंसर है चेन्नई सेंट्रल। चेन्नई सेंट्रल जो कि तमिलनाडु में है, ये पूरी तरह से सोलर एनर्जी से चलने वाला फर्स्ट रेलवे स्टेशन बना है दोस्तों, इसका नाम आपको याद रखना है। नेक्स्ट, टी ट्वेंटी क्रिकेट में टेन थाउजेंड रन बनाने वाले पहले इंडियन क्रिकेटर कौन बन गए हैं? तो इसका आंसर है Virat Kohli. Virat Kohli T twenty cricket में टेन थाउजेंड रन बनाने वाले पहले इंडियन क्रिकेटर बन गए हैं। टी ट्वेंटी कैप्टनसी और आईपीएल की कैप्टनसी को छोड़ने का फैसला किया है विराट कोहली ने। डिजिट इंश्योरेंस कंपनी और वीवो मोबाइल कंपनी के ब्रांड एम्बेसडर हैं विराट कोहली। ये क्वेश्चन पूछा गया है दोस्तों, इसलिए आपको याद रखना चाहिए। विराट कोहली सबसे पहले तेईस हज़ार रन कंप्लीट करने वाले पहले प्लेयर बने हैं और INSTAGRAM में 150 मिलियन फॉलोअर्स के साथ एशिया में सबसे ज़्यादा फॉलो करने वाले व्यक्ति भी विराट कोहली हैं। तो ये सारे फैक्ट्स आपको याद होने चाहिए विराट कोहली के बारे में। नेक्स्ट, मुख्यमंत्री हॉर्टिकल्चर इंश्योरेंस स्कीम को किस राज्य की सरकार ने शुरू किया है? तो इसका आंसर है हरियाणा। हरियाणा में मुख्यमंत्री हॉर्टिकल्चर इंश्योरेंस स्कीम की शुरुआत की गई है। बात करें हरियाणा की तो इसकी कैपिटल है चंडीगढ़। इसका गठन किया गया था वन नवंबर 1966 में। सरदार हुकुम सिंह कमेटी की सिफारिश से हरियाणा स्टेट का गठन किया गया था। चीफ मिनिस्टर है मनोहर लाल खट्टर, गवर्नर है बंडारू दत्तात्रेय। हवाई टैक्सी सेवा शुरू करने वाला पहला राज्य हरियाणा बना है। मेरा पानी मेरी विरासत योजना शुरू हुई हरियाणा में। सुल्तानपुर नेशनल पार्क और कालेश्वर नेशनल पार्क हरियाणा में है। सूरजकुंड लेक जो कि इंटरनेशनल मेला लगता है ये हरियाणा में है। और नॉर्थ इंडिया का सबसे बड़ा तितली कंजर्वेटिव पार्क गुरुग्राम हरियाणा में स्थापित किया जाएगा। तो ये सारे फैक्ट्स आपको पता होने चाहिए हरियाणा के बारे में। नेक्स्ट, इंडिया का सबसे बड़ा पामेटम कहाँ बनाया जा रहा है? तो इसका आंसर है उत्तराखंड। उत्तराखंड में पामेटम बनाया जा रहा है दोस्तों सबसे बड़ा, इसलिए आपको ये याद रखना है। पामेटम में पाम ट्री का कंजर्वेशन होगा, इसे आपको याद रखना है। बात करें उत्तराखंड की तो इसकी कैपिटल है देहरादून, समर कैपिटल है गैरसैंण। 9 नवंबर 2000 में इसका गठन हुआ था। चीफ मिनिस्टर है पुष्कर सिंह धामी और गवर्नर है गुरमीत सिंह।
रूपकुंड लेक मिस्ट्री लेक के नाम से फेमस है, ये उत्तराखंड में है। नैनीताल को डिस्ट्रिक्ट लेक बोला जाता है। भारत की सबसे बड़ी ओपन एयर फर्नेस यहीं पे इनॉग्रेट की गई है और भारत का पहला वन चिकित्सा क्रेन रानीखेत उत्तराखंड में खोला गया। भारत का पहला लाइकेन पार्क, पॉलिनेटर पार्क और मॉस गार्डन उत्तराखंड में खोला गया है और छोटे जानवर के लिए पहला इको ब्रिज उत्तराखंड में बनाया गया है। वैली ऑफ फ्लावर उत्तराखंड में है और फुलदेई त्योहार उत्तराखंड में ही मनाया जाता है। तो ये सारे फैक्ट्स आपको याद रखने हैं उत्तराखंड के बारे में। नेक्स्ट, हंड्रेड फार्मूला रेस जीतने वाले दुनिया का पहला ड्राइवर कौन बने हैं? तो इसका आंसर है Lewis Hamilton. Lewis Hamilton hundred formula race जीतने वाले पहले ड्राइवर बने हैं दोस्तों। ये इंग्लैंड के हैं और ये मर्सिडीज ड्राइवर हैं। लुइस हैमिल्टन ने रशियन ग्रैंड प्रिक्स रेस को जीतकर हंड्रेड फार्मूला रेस जीत ली है दोस्तों। इनका नाम आपको याद रखना है। Next, international hockey federation men's junior world cup 2021 की मेजबानी कौन सा राज्य कर रहेगा? तो इसका आंसर है Odisha. Odisha international hockey federation men's junior world cup 2021 की मेजबानी करेगा। ये ट्वेल्थ एडिशन रहेगा दोस्तों। अब बात कर लेते हैं इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन की। तो इसका गठन किया गया था सेवन जनवरी 1924 में। हेडक्वार्टर है लुजान स्विट्जरलैंड। चेयरमैन है Narendra Batra. Men's hockey world cup 2023 Odisha में ही होने वाला है और इंडिया का सबसे बड़ा स्टेडियम राउरकेला ओडिशा में ही बनने जा रहा है। तो ये सारे फैक्ट्स आपको पता होने चाहिए ओडिशा के बारे में। नेक्स्ट, आईपीएल 14 में हैट्रिक लेने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो इसका आंसर है हर्षल पटेल। हर्षल पटेल आईपीएल 14 में हैट्रिक लेने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं, तो इनका नाम आपको याद रखना है। आईपीएल की शुरुआत की गई थी 2008 से। अब बात कर लेते हैं मध्य प्रदेश Current Affairs की। तो हाल ही में इंडिया का पहला साउंड और लाइट प्रूफ हाईवे कहाँ बनाया कर तैयार हो रहा है? तो इसका आंसर है मध्य प्रदेश के सिवनी डिस्ट्रिक्ट में। मध्य प्रदेश के सिवनी डिस्ट्रिक्ट में इंडिया का पहला साउंड और लाइट प्रूफ हाईवे बनकर तैयार हो रहा है दोस्तों। ये साउंड और light proof highway national highway 44 पर बन रहा है, जो कि सिवनी डिस्ट्रिक्ट से गुजरती है। इस खास हाईवे को बनाने का उद्देश्य वन्य जीव की सुरक्षा है। अब बात कर लेते हैं सिवनी डिस्ट्रिक्ट की। तो सिवनी डिस्ट्रिक्ट जबलपुर डिवीजन में आती है। ये इसे मध्य प्रदेश का लखनऊ बोला जाता है। सिवनी सियोना ट्री के नाम से सिवनी डिस्ट्रिक्ट का नाम पड़ा है। सियोना ट्री का उपयोग ढोलक बनाने के लिए किया जाता है दोस्तों। सिवनी डिस्ट्रिक्ट की बाउंड्री लगती है महाराष्ट्र के नागपुर डिस्ट्रिक्ट से और सिवनी डिस्ट्रिक्ट में भे-, भीमगढ़ डैम है जो कि वेनगंगा नदी पर है। ये एशिया का सबसे बड़ा कीचड़ डैम है।
इसे सरदार सरोवर डैम के नाम से भी जाना जाता है। वेनगंगा नदी का ओरिजिन सिवनी के गोपालगंज विलेज के मुंडरा प्लेस से हुआ है। मुंडरा का नाम आपको याद रखना है दोस्तों। सिवनी में पेंच नेशनल पार्क है, जिसका दूसरा नाम इंदिरा प्रियदर्शनी नेशनल पार्क है। रुडयार्ड किपलिंग ने अपनी द जंगल बुक की इंस्पिरेशन पेंच नेशनल पार्क से ली थी। सिवनी के अमोरगढ़ में रुडयार्ड किपलिंग वर्कशॉप है और यहीं पे एक इको टूरिज्म सेंटर भी बनाया गया है। तो ये सारे फैक्ट्स आपको याद रखने हैं सिवनी डिस्ट्रिक्ट के बारे में। तो ये था आज का डिस्कशन दोस्तों, I hope आप लोग को पसंद आया होगा। आज का क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री हॉर्टिकल्चर इंश्योरेंस स्कीम को किस राज्य की सरकार ने शुरू किया है? इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। ऑडियो आर्टिकल पसंद आए तो इसे लाइक, कमेंट एंड शेयर करें। जय।